अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोस्तों, मैं हूं इरफान खान, एक बार फिर से एक अच्छे वीडियो के साथ आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूँ। आप तमाम का स्वागत करता हूँ, इस्तकबाल करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप जानते हैं, आप तक मैं बहुत सी चीज़ें जो है पहुँचा रहा हूँ मेरे वीडियोज़ के ज़रिए पवित्र पोर्टल के शिक्षक भर्ती में जो तुम्हारे, अ, जो माइनर माइनर जो कन्फ्यूजन्स है या फिर मेजर जो आपके प्रॉब्लम्स है वो तमाम चीज़ें जो है सॉल्व करने की हम कोशिश करते हैं। आज के वीडियो को आपने टाइटल देख लिया होगा। मेरे तमाम सब्सक्राइबर जो Marathi medium, English medium, Hindi medium तमाम जो लोग हैं, अ, उन तमाम से मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा देखिए और समझिए एक्चुअल में मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ। जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा कि आपको जो है फॉर्म के एडिट को लेकर कन्फ्यूजन है और जो दूसरी चीज़ है फॉर्म को एडिट, फॉर्म के एडिट को लेकर जो आपके कन्फ्यूजन है वो, और आपका जो है कि नुकसान जो है यहाँ पर किस तरीके से हो सकता है और क्या नुकसान हो सकता है, ये तमाम चीज़ें मैं बताने की कोशिश करूँगा। अ, कोई भी मीडियम का जो मेरा ये वीडियो देख रहा है उसको सिर्फ यही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो पूरा देखिए। म्हणजे नेमका आपला जे नुकसान होणार आहे पुढे एडिटच्या, एडिट चान्स जर आपल्याला मिळाला तर कोणत्या प्रकारे ते एडिट आपण करता येते आपल्याला, अ, जे फॉर्म असते रजिस्ट्रेशन नंतर जे आपली प्रक्रिया असते पवित्र पोर्टल रजिस्ट्रेशन जे नोंदणी असते, नोंदणीच्या वेळेस आपल्याला कोणता जे एक पर्याय असणार की त्याच जागी आपल्याला एडिट करता येणार, किंवा आपण ज्या प्रकारे जे फॉर्म भरलेला आहे ते फायनल सबमिट झालेलं आहे, आता त्यामध्ये जर एडिट फक्त काही, अ, सिलेक्टेड जे गोष्टी आहे एडिट करण्याचा चान्स मिळाला तर आपल्याला काय नुकसान होऊ शकते। तो आपको जो है ये गौर से सुनना है। तो वीडियो शुरू करेंगे हम, आप मेरे बात को समझिए और इसी बात पर रिपीट सवाल जो है कमेंट में बिल्कुल मत करिए, अदरवाइज इससे हटके कीजिए क्योंकि तुम पूरा वीडियो देखते नहीं। तो फॉर्म के एडिट को लेकर जो है आपके अंदर जो है दुनिया भर की कंफ्यूजन है। मैं बोलने की ये कोशिश करूंगा कि एक्चुअल में जो तुम्हारा, अ, क्या होता है, जो फॉर्म होता है जब तुम रजिस्टर हो जाते पवित्र पोर्टल पर तो तुम एलिजिबल हो जाते प्रेफरेंसेस के लिए। जब तुम रजिस्टर नहीं करते, तुमने TAT दे दिए, तुम दोनों भी CTET है, तुम D.Ed है, तुम B.Ed है, अगर तुम रजिस्टर नहीं करते हैं, तुम आईडी पासवर्ड नहीं लेते, मतलब कि तुम 140 भी मार्क लिए तो वहां पर शिक्षक बन नहीं सकते। ठीक है, ये बात मैंने बहुत बार दोहराई है। ठीक है, अब आती है बात, अब एक बार ऐसा होता है कि जब सूचना आती है तो सूचना के अंदर जो है ऐसा बताया जाता है कि हम ये जो, ये जो फॉर्म है, ये फॉर्म में एडिट का चांस दे रहे हैं। अब वहां पर जो है सिलेक्टेड चीज़ों को जो है चांस दिया जाता है, सिलेक्टेड एकदम बारीक बारीक चीज़ को, यानी कि आप बोलेंगे कि भाई पूरा फॉर्म के फॉर्म हम चेंज कर देंगे, हम ये कर, तुमको क्वालिफिकेशन तो चेंज करने का कतई चांस नहीं दिया जाता, क्वालिफिकेशन तुम बदल ही नहीं सकते, जो तुमने क्वालिफिकेशन वहां डाल दिए वो डाल दिए, वो फाइनल है। ठीक है, यानी कि तुम ऐसा सोच रहे होंगे कि आप एडिट के टाइम पे मैंने एकदम हाईएस्ट क्वालिफिकेशन डाला, जैसा कि मिसाल के तौर पे जब तुम फॉर्म भर रहे थे 12 फरवरी से पहले तुम ओनली D.Ed और ग्रेजुएशन थे, अब तुम बोल रहे कि अपना तो अब B.Ed का भी फाइनल रिजल्ट आ गया, चलो B.Ed भी ऐड कर दो, फिर उसके बाद बोलेंगे तुम्हारा M.Ed का आ गया वो भी ऐड कर दो उसके, तो ऐसा नहीं रहता। जब पोर्टल तुमको प्रेफरेंसेस देता तो तुम्हारे वो तारीख के पहले की जो है शैक्षणिक अर्हता वो देखता है, ये बात याद रखना, व्यावसायिक अर्हता देखता है। तो एडिट के चांस में तुमको क्या, जैसा कि अगर कोई एक चीज का, जैसा कि अगर मैं बोलूं नॉन क्रीमी लेयर की बात करूं मैं, तो नॉन क्रीमी लेयर यस नो का मे भी चांस हो सकता है, E W S yes no का मे भी चांस हो सकता है, और वुमेन रिजर्वेशन यस गलती से यस है नो कर दिए, इसका चांस मिल सकता है। मैं सिर्फ मिल सकता है इसका अंदेशा दे रहा हूं, बाकी मैं परफेक्ट नहीं बोल सकता कि इन्हीं का चांस मिलेगा। ठीक है, तो ये चीज है, तो इनका एडिट का चांस मिलता है। इसके अलावा तुम्हारा कोई भी ऐसी चीज, अब देखो नॉन क्रीमी लेयर का ऐसा रहता है, जैसा मैं नुकसान की जो बात बोल रहा हूं तुमको कि जब तुम फॉर्म भर रहे थे, मैंने बोला था कि होशो हवास के अंदर फॉर्म भरना है हमको, फिर भी तुम्हारे को होश आया नहीं। ऐसे कई बच्चे थे जिन्होंने बहुत मेजर मेजर मिस्टेक्स करके रखे।
अब जैसा कि अगर मैं बात करूं कि सिवाय CTET, सिवाय CTET 2023 के, सिवाय CTET वाले 2023 के जिन्होंने अपीयर यस करे थे, उनके अलावा किसी को भी मार्क्स भरने का चांस, टीईटी का या CTET का मार्क्स भरने का चांस देना इम्पॉसिबल है। CTET वालों ने जैसा अपीयर यस करे थे तो वहां उनका रोल नंबर डाले थे और वहां पर जो है उनका परसेंटेज नहीं था CTET का कितने परसेंट से वो पास हुए, तो वो परसेंटेज जो है डालने का चांस दिया जाएगा क्योंकि उनको भर्ती में शामिल कर लिया गया है। इसके अलावा बाकी कोई भी ऐसी चीज जो तुम सोच रहे होंगे वो एडिट का चांस नहीं मिलता। अब तुम कास्ट में है मिसाल के तौर पे, तुम कोई ओपन के अलावा किसी कास्ट से बिलोंग करते, मैंने कि, कितने बार ऐसा हजारों बार तो रिपीट कर दिया था कि नॉन क्रीमी लेयर की जो शर्त रहती, जो नॉन क्रीमी लेयर जो लागू रहता वो अदर देन ओपन किसी को भी रहता है, और जो है, जिसको अगर वो कास्ट में है उसने वहां पर नॉन क्रीमी लेयर नो कर दिया होगा, भले ही वो किसी कैटेगरी से बिलोंग करता होगा, भले ही वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करता होगा, उसका नुकसान यह है कि वहां नो होने की वजह से वो ओपन में काउंट हो जाएगा, डायरेक्टली ओपन में काउंट हो जाएगा, वो किसी भी कास्ट से बिलोंग करता हो। नुकसान यह है कि तुमको तुम्हारे कास्ट में लगने की पूरी उम्मीद रहती, लेकिन ओपन में जाने की वजह से मे भी हो सकता है कि ओपन में काउंट हो जाएगा मेरिट में, तो वो ओपन के मेरिट में अगर वो नहीं लगा तो ये नुकसान होता है। इसलिए नॉन क्रीमी लेयर कास्ट वाले को यस करना पड़ता है। अगर मैं चार लोगों को छोड़ दूं तो ओपन, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, ये चार लोगों को नॉन क्रीमी लेयर की शर्त नहीं रहती, इनको नॉन क्रीमी लेयर में छूट दे दी गई है, यानी कि ये नॉन क्रीमी लेयर में नहीं आती, छूट नहीं दी गई है, ये नहीं आती बाय द रूल. तो ये चार लोगों, इसके अलावा पूरे कास्ट नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं और वहां यस करना कंपल्शन होता है। वहां नो कर दिया मतलब तुम ऐसा जाहिर हो गया वहां कि तुमने गलती भी करे होंगे तो भी तुमको ओपन में ही काउंट कर देंगे वो, ठीक है, ये नुकसान होता है। अब कई ऐसे वुमेन्स है, मैंने हजारों बार ये बोला था कि महिला आरक्षण तुम लेना चाहते अगर, तो तुमको इतना ही नहीं पता है एक्चुअल में कि महिला आरक्षण का सर्टिफिकेट कहाँ मिलता, कि ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट कहाँ मिलता, ये चीजें जब तुमको मालूम नहीं है तो फिर यार क्या हमारा बेस पॉइंट रहेगा, क्या हम D Ed, B Ed और एम एड करके हमारे क्या हम जाहिर करना चाह रहे हैं। ये पूरे काम तहसील जैसे स्पॉट से होते हैं, ये पूरे काम जो है जहाँ सेतु सुविधा केंद्र होते हैं और महा ई सेवा केंद्र होते हैं वहाँ होते हैं। एक, एक नॉर्मल बात है यार ये। तो तुमने अगर वुमेन आरक्षण नो करे होंगे तो मे बी पॉसिबल है कि यस करने का चांस मिल सकता है। ईडब्ल्यूएस यस नो का 2019 में नया आरक्षण था जब ओपन वालों को ईडब्ल्यूएस करने का चांस दिया गया था, इस बारे में कर देंगे कि नहीं देंगे इसकी कोई गारंटी नहीं। रही बात मैंने जो बोला नुकसान उठाने की, तो तुमको ये नुकसान उठाना पड़ सकता है कि तुम किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हुए भी तुमको ओपन में जो है काउंट कर लिया जाएगा। अब अगर तुमने वहां पर, अब दूसरा नुकसान यह है कि तुम फॉर्म में बता दे रहे, मिसाल के तौर पे अगर तुम फॉर्म में बता दे रहे कि हाँ चलो यस ईडब्ल्यूएस यस कर दिए वहां पे तुमने, ठीक है, तुमको ये कॉन्फिडेंस था नहीं कि मुझे, मैं ईडब्ल्यूएस में मुझे मिलेगा नहीं मिलेगा, मैं वो डॉक्यूमेंट्स की जो है डॉक्यूमेंट्स पूरे जमा करके ईडब्ल्यूएस ले सकूंगा, तुमने लोगों की सुना सुनी ईडब्ल्यूएस यस कर दिए, हालांकि ओपन तुमको करने का था, तुमको चलते फिरते किसने भी बोल दिया यस कर दे, कुछ नहीं होता। अब जैसा तुमने यस करे, फॉर्म सबमिट हो गया, फाइनल हो गया, अब तुम्हारे आंख पर आ गई कि 31 मार्च से पहले मुझे मेरा सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, क्योंकि उसने जो डॉक्यूमेंट्स बोला हुआ है वो सादर नहीं कर सक रहा। तो इसको बोलते हैं मुजोरी, ठीक है। इसलिए बोलते हैं कि जो चीज़ अपने को सूट होती है वही करो। तुमको अगर तुम चार लोगों से राय लेंगे तो चारों भी चार टाइप के अलग राय देते हैं। बेटर ये होता है कि उस फैकल्टी से रिलेटेड लोगों की राय ली जाए। फॉर्म भरने से पहले उस फॉर्म, उस ईडब्ल्यूएस के सर्टिफिकेट से रिलेटेड तहसील में भी तुमको अगर ओके नहीं बताते होंगे तो ऐसा कैंडिडेट जिसके पास ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट है उसको पूछ सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ तो तुमने वहाँ यस कर दिया और तुमको यहाँ आफत हो गई। अब अपने पास बचे कितने, ये खत्म होने को जो दिन है, जो मार्च खत्म होने को, आज की क्या तारीख है, चौदह है, सत्रह दिन बचे। सत्रह दिन में क्या एक दिन में भी ईडब्ल्यूएस का मिल जाता अगर तुमने डॉक्यूमेंट्स पूरे दे दिए तो, ठीक है। उसमें मैंने कितने बार बता दिया कि उसमें क्या क्या लगता बोल के। अब तुमको लग रहा कि अब तो अपने को ईडब्ल्यूएस, तो तुमको अब ईडब्ल्यूएस अगर तुम्हारा, अगर तुम्हारा सिलेक्शन, अगर तुम्हारा, क्योंकि तुमने वो नॉन क्रीमी लेयर की तो शर्त है ही नहीं, अब तुमको ईडब्ल्यूएस में ही फॉर्म माना जाएगा और गलती से तुम्हारा उसी ईडब्ल्यूएस में सिलेक्शन हो गया, ईडब्ल्यूएस में, प्योर ईडब्ल्यूएस में तुम्हारा सिलेक्शन हो गया, और अब अगर तुम वहां पर वो सिलेक्शन होने के बाद में वो डॉक्यूमेंट सादर नहीं करते तो एक बात याद रखो, तुमको अपॉइंटमेंट लेटर से वंचित कर दिया जाएगा, तुम कहीं पर भी दावा ठोक नहीं सकते। मैं साफ बोल रहा, तुमने ओबीसी डाल दिए, तुमने ओबीसी डाल दिए, एक्चुअल में तुमको मालूम है हमारे पास सर्टिफिकेट नहीं है और सर्टिफिकेट मैं इकतीस मार्च से पहले पहले ले नहीं सकता क्योंकि मेरे पास डॉक्यूमेंट की पूर्तता नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने उसमें लोगों की सुना सुनी यस कर दिया। हालांकि मुझे वो शक था कि भाई मैं शायद मेरा इतने अर्जेंट में वो पूरे डॉक्यूमेंट, वो वंशवाड़ वगैरह वगैरह मैं ले नहीं सकूंगा और मुझे मिल नहीं सकेगा। इकतीस मार्च डेडलाइन है बस, इसके बाद का डॉक्यूमेंट इशू रहेगा तो तुम भर्ती से बाद रहेंगे। जैसा कि एमपीएससी में मैंने पांच लोगों को इसके पहले भी बोला कि तुम न्यूज़पेपर पढ़ते कि नहीं पढ़ते मेरे को नहीं मालूम, एमपीएससी ने सिर्फ उनको बात करा था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कि तुम्हारी नॉन क्रीमी लेयर की डेट हमारे डेट से बात की है, एडवर्टाइजमेंट ये तारीख की थी, हमने बोले थे इस तारीख को नॉन क्रीमी लेयर होना। तो इकतीस मार्च की जो डेडलाइन है ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के जो डिग्रीज की डिप्लोमास की नहीं है यार, तुम ये बात भी थोड़ा समझो। तुम्हारा नॉन क्रीमी लेयर, तुम्हारा महिला आरक्षण certificate, EWS certificate, OBC, VGA, caste waste के टोटल सर्टिफिकेट इकतीस मार्च के पहले के इशू के होना। उसके बाद में तुम अपॉइंटमेंट लेटर से पहले पहले तुम्हारी ओरिजिनल डिग्री, तुम्हारी ओरिजिनल डिप्लोमा, ये जरूरी है। तुम हजारों लाखों बार एक ही सवाल कर रहे हैं कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट, अरे प्रोविजनल सर्टिफिकेट कॉन्वोकेशन जो सर्टिफिकेट होता है, जो एकदम जो कि डिग्री से एक, जिसको मिनी डिग्री बोलते हैं हम, कि भाई अभी तात्पुरता तुम्हारे पास रखो, हालांकि लीगली वो, लीगली वो मान्य है, इसमें कोई शक ही नहीं है, क्योंकि यूनिवर्सिटी खुद दे रही है वो कि प्रोविजनल रखो, अभी का तुम्हारे को काम पड़ता होगा तो ठीक है। लेकिन खुदा ना खास्ता तुम वो प्रोविजनल सर्टिफिकेट लेकर गए और तुमको वहां बोल दिया गया कि चलो हम तुम्हारा प्रोविजनल सर्टिफिकेट ले लेते, कोई बात नहीं, तुम क्या करो हमको अगले पंद्रह दिन में, अगले पंद्रह दिन में, मैं, मुझे तो लगता है इससे ज्यादा टाइम नहीं देंगे, पंद्रह दिन में तुम तुम्हारा ओरिजिनल सर्टिफिकेट, डिग्री सर्टिफिकेट ला के दो। अब तुम खुद दिमाग लगाओ कि यूनिवर्सिटी पंद्रह दिन में कभी देते रहती क्या? ये यूनिवर्सिटी के काम जो है दो दो चार चार महीने लंबे रहते हैं, क्योंकि वो तुम्हारे अकेले का सर्टिफिकेट नहीं रहता, पूरे महाराष्ट्र के बच्चों के सर्टिफिकेट रहते हैं उनके पास। तो ये दिमाग का खेल है, जरा दिमाग लगाओ। तो ये चीज़ है, तो ये नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो मैं यही बोल रहा हूं तुमको कि तुम्हारा गलती से कुछ हो गया, अब तुम बोल रहे हो कि भाई अगर हमारा गलती से हो गया अब हमने करना क्या, तो होशो हवास में तुमने फॉर्म नहीं, फॉर्म नहीं भरे, तुमने अगले वाले की सुने। मैं तो ये बोला कि तुमने नेट कैफे वाले की बात सुने, तो नेट कैफे वाले वाला जो बोल रहा है और हम उसको कितना सही समझ रहे हैं ये बहुत डिपेंड करता है। अब उसमें तुमने कर दिए, अब तुम्हारे हर बात को वो अप्रूव नोटरी या एफिडेविट पे अप्रूव नहीं करेगा। तुमने पचास गलतियां कर दी और बोल दिए कि भाई नहीं हमने फॉर्म में वो गलती हो गई, ये लो हमारा एफिडेविट। वो क्या बोलेगा, तेरा सिलेक्शन बाबा जो है ओबीसी में हुआ और तू बोल रहा है तेरा ओबीसी वहाँ यस करके तू यहाँ बोल रहा है, तूने नॉन क्रिमिनल बाकायदा यस करा और तू बोल रहा है कि मेरे पास ओबीसी सर्टिफिकेट नहीं है, तो तुम्हारा दावा तुम कहीं भी, भी ठोक नहीं सकते, ये बात याद रखना। तो तुमने जो वहाँ बोले हुआ है वो अगर उसमें सिलेक्शन होता है तो वो करना पड़ेगा। नॉन क्रिमिनल नो कर दिया तुमको ओपन में सीधे सीधे वो काउंट कर देगा। इसके बाद में जो बात आती है, जो बाकी जो चीज़ें हैं CTET वगैरह की, तो CTET जो है एक्सेप्टेबल दो हज़ार तेईस का जो रहेंगे तो दो हज़ार तेईस वालों को पॉसिबल है कि चांस मिले, लेकिन तुमको वहाँ से एडिट का चांस नहीं, वो सब लॉक रहेगा तुम्हारा, वो कॉलम पूरा लॉक रहेंगे जो तुमने इसके पहले। हाँ, जब जो क्वालिफिकेशन तुमने वहाँ फॉर्म में भरे थे वो सर्टिफाइड कॉपी में पूरा आएगा, सर्टिफाइड कॉपी में पूरा की पूरा वही आएगा जो तुमने वहाँ फॉर्म में भरे थे, और वही सर्टिफाइड कॉपी ये बहुत बड़ा सोर्स है। इसलिए मैं बोल रहा कि अभी का जो तुमने फॉर्म भरे ये फॉर्म संभाल के रखो। तुम्हारा हॉल टिकट भले ही तुम्हारे पास एग्जाम के बाद में कोई मायने नहीं रखता हूँ, लेकिन मेरी नज़र में मायने नहीं भी रखता तो उस कागज़ को संभाल के रखो, क्योंकि कब कौन सी ज़रूरत पड़ जाएंगी और कितना खामियाजा भुगतना पड़ेगा ये हम पता, ये हम उसको जान नहीं सकते। कईयों के ऐसे सवाल आ रहे हैं कि सर अभी फॉर्म की प्रिंट तो नहीं निकल रही, जिस दिन लास्ट डेट रही थी उसके बाद वो प्रिंट नहीं निकलती। मैंने कई बार दिमाग दिया था तुम लोगों को, दिमाग का इस्तेमाल ना करने की वजह से ऐसे हमारे जो है नुकसानात होते हैं कि मैंने दिमाग दिया था जैसा फॉर्म फाइनल करे वैसा उठा के अपने ड्राइव में ले जाके सेव कर देने का, नेट कैफे वाले को वही बोल देने का, एक अपने ईमेल पे, एक वहाँ पर और एक अपने खुद के व्हाट्सएप पे भेजने लगा देने का। वो ड्राइव वाला तो फिर जिंदगी भर कहीं जाता नहीं, वो उसी में रहता ड्राइव वाला, ठीक है। तो ये बात, इसके अलावा बाकी कोई चीज़ें ऐसी नहीं है। अगर तुम्हारे को अगर और भी इजी गोइंग में करना है तो पूरे दसवीं के जो सॉरी जो शुरुआत के डॉक्यूमेंट होते हैं, दसवीं के जो डॉक्यूमेंट्स, टीसी दसवीं के document, D Ed, B Ed, graduation, post graduation, तुम्हारे कास्ट सर्टिफिकेट, वैलिडिटी, ये तमाम चीज़ों का जो है कैम स्कैनर के जरिए या एडोब स्कैनर के जरिए स्कैन करके तरतीबवार एक अगर ड्राइव में तुमने पूरा ये बनाया सेक्शन कि भाई my all documents बोल के और उसमें ले जाके सेव कर दिए, तो पूरा लाइफ तुम्हारा अगर वो मोबाइल भी इधर का उधर खराब हो गया तो भी वो कहीं जाने वाले नहीं है, वो परमानेंट सेव रहने वाले हैं गूगल ड्राइव में। दूसरा सेक्शन गूगल ड्राइव में माई आइडेंटिटी प्रूफ्स बनाने का, माई आइडेंटिटी प्रूफ्स में पूरे आइडेंटिटी प्रूफ तुम्हारे पाँच सात जितने भी है वो स्कैन मार के उसमें सेव कर लेने का। इससे क्या होता, तुम ऐन वक्त पे कहीं पर भी किधर भी कुछ भी काम पड़ा तो उसको जो है इजी गोइंग में देख सकते हैं। बाकी जो महिला के बारे में है कि भाई इधर वो है उधर वो है, तो मैरिज सर्टिफिकेट बहुत अहम रहेगा। इसके अलावा जो है बाकी तुमने ज़्यादा जो है हेडेक ना लेते हुए सिर्फ मैरिज सर्टिफिकेट ओके बना एकदम तो कोई मसला नहीं जाता है। बाकी अगर तुमको कोई भी डाउट आ रहा होगा तो तुम वो, वो जो सर्टिफिकेट बना रहे तुम ईडब्ल्यूएस का या कोई चीज़ का, तो तुम उस तहसील, उन तहसील वालों से जो है पूरी इन्फॉर्मेशन लो कि एक्चुअल में क्या कंडीशंस है, वुमेन रिजर्वेशन के लिए क्या है, ईडब्ल्यूएस के लिए क्या है, नॉन क्रिमिनल के लिए क्या है, वो बताओ, ठीक है। तो ये चीज़ें थी आज के वीडियो के जरिए मैंने यही बताया हूँ। मेरे तमाम मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं सब्सक्राइबर, वो तमाम को मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं और बहुत जो है इजी गोइंग में मैं बताने की, आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। उम्मीद है कि ये भी वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आए तो ज़रूर लाइक, कमेंट और शेयर करो, अपने दोस्तों में बताओ, और इस वीडियो के जरिए तुमको क्या फ़ायदा हुआ ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ। मिलेंगे अगले वीडियो में अच्छी मालूमात, अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन के साथ में। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम।